देखिए, बैंक ऑफ इंडिया का जितने भी टाइप्स के एटीएम कार्ड हैं, उन सारे एटीएम कार्ड का कितना एनुअल मेंटेनेंस चार्जेज हैं, आज मैं आपको उन्हीं के बारे में बताने वाला हूँ। तो फ़िलहाल जो ये आप कॉल्यूम देख रहे हैं, इसमें आपको सारे कार्डों का एक चार्जेज बताया गया है। लेकिन ये जो चार्जेज है, ये जो एटीएम कार्ड पर जीएसटी लगता है उसको छोड़ करके है। एटीएम कार्ड पर जो जीएसटी का स्लैब लगता है वो 18% वाला लगता है। अर्थात जो आपको चार्जेज यहाँ दिया गया है, इस सारे चार्जेज का आपको 18% लगेगा और साथ में जोड़ के तब जाके आपका एक एनुअल मेंटेनेंस चार्जेज बनता है। अर्थात जो भी चार्जेज, यानी कि शुरू में मान लीजिए मैंने 250 वाला अगर आपका एटीएम कार्ड है, यानी क्लासिक कार्ड है, तो इसमें जो चार्जेज आपके लगेंगे वो 250 तो लगने ही हैं, साथ में आपको 18% जीएसटी अलग से देना है, तो अर्थात 250 से आपको ज़्यादा देना होगा। ठीक है, तो फिलहाल बात करेंगे हर एक एटीएम कार्ड के बारे में। तो क्लासिक कार्ड का 250 रुपया दिया हुआ है, प्लेटिनम का भी 250 रुपया दिया हुआ है, वीज़ा सिग्नेचर का 250 रुपया दिया हुआ है, रुपया सेलेक्ट का 800 रुपया दिया हुआ है, वीज़ा विंगो का 125 रुपया दिया हुआ है। अगर प्रीपेड आप रीलोडेबल लिए हुए हैं तो उसका 100 रुपया दिया हुआ है, और ट्रेवल कार्ड का 1% ऑफ लोडेड अमाउंट है, यानी कि मिनिमम 150 रुपया पड़ेगा। तो फ़िलहाल जो भी कार्ड आप यूज करते हैं वो आप अपने हिसाब से देख लेंगे कि आपके कार्ड पर कितने रुपये का चार्जेज बैठता है।